दोस्तों हम लोग रीट का जो पेपर हुआ है आज की रेट में 11 फरवरी 2018 में उन्ही कोशन पेपर पे हम लोग फुली डिसकस करेंगे कि इनमें कौन-कौन से कोशन पूजेगे तो देखते हैं पहला कोशन लोग सबा की कारवाही के संचालन के लिए आवस्या गड़पूत्री क्या है तो इसका अंसर होगा कुल सदस्य संक्या का 110 भाग नेश्ट कोशन पे डिसकस करते हैं भारत के संविधान के कौन से अनुछेद में एक मंत्री परिशत का प्रावधान है जो की राश्पती को उनके कारियों के निर्वाहन में साहिता परदान करेगा तो अनुछेद 74 के तहट राश्पती को उनके कारियों के निर्वाहन में साहिता परदान करेगा राज चुनाव आयुक्त को कौन नियुक्त करता है तो राज चुनाव आयुक्त को सम्मंदित राज का राजपाल नियुक्त करता है भारत के सर्बोच नियाले के सम्मंद में निम्र में से कौन सा कथन सत्य नहीं है तो कथन ये सकते नहीं है कि राष्ट पती द्वारा मांगे जाने पर सर्बोच नियाल है उन्हें परामर्स देने है तू बाद हो निश्कोश्यन भारत के राष्ट पती के चुनाओं के निर्वाचन मंडल में सामिल है भारत के राष्ट पती के चुनाओं के निर्वाचन मंडल में सामिल है भारत की संसत तथा राजियों के विधान सभाओं और दिल्ली और पांडुचेरी के संग सासी प्रदेसों को केवल निर्वाचित सदस से नेस्ट कोशें देखते हैं कि एसिया की सबसे लमीरदी काँस है तो एसिया की सबसे लमीरदी ए बांग तीसी यहीं य कंतेजी नेस्ट कोशें फिल्म जारों प्र原 blinking तरजिनिया का इस्थित है नेश्ट कोश्चन पर डिसकस करते हैं नेश्ट कोश्चन यह है कि राजिस्थान का कौन सा नरत्य दो हजार दस में युनश्को की अमुर्थ सांस्कृतिक धरोहर सुची में समलित किया गया है तो राजिस्तान का जो न्रत है वो है काल वेलिया जो की अमुर्थ सांस कृतिक दरोवर सुची में सामिल किया गया है संत मीरावाई के पती का नाम क्या था तो संत मीरावाई के पती का नाम था भोज राज आंसर हो जाएगा भोज राज नेश कोशन देखते है चित्रकलासेली बणी ठणी समंदीत है नागरी दास से आंसर हो जाएगा नागरी दास चुरू जिले के दद रेवा ग्राम समंदीत है गोगा जी से आंसर हो जाएगा गोगा जी खेटाडली आंदोलन में अपने जीवन का बलिदान किस ने दिया तो खेटाडली आंदोलन में अपने जीवन का बलिदान दिया था अमर्ता देवी ने आंसर हो जाएगा अमर्ता देवी नेश्ट कोश्चन पुस्तक आनंद मठ में बंदे मातरम किस ने लिखा तो पुस्तक आनंद मठ में बंदे मातरम बंकिम चंडर चटाड़ जी ने लिखा है नेश्ट कोशन देखते हैं भारत के समिधान की प्रस्ताबना में उलेखित हम भारत के लोग से क्या तातपर है तो भारत के सम्मिधान की प्रस्तावना में उलेकित हम भारत के लोग महानक की आसे सब प्रभूता भारत के लोगों में नहीं है नेस्ट कोशन देखते हैं भारत के सम्मिधान के किस अनुछेत के अंतरगत आज प्रस्ता को समाप्त किया गया तो भारत के सम्विदान के भाग 4A में मूल करतप्यों को संग्रित किया गया है नेश्ट कोश्चन भारत सम्विदान का अनुछेद 25 समंदित है तो इस कोश्चन का अंसर आप कमेंड बाक्स में दे सकते हैं इस question का answer आप comment box में मेरे दे सकते हैं ठीक है next question पे discuss करते हैं कि समताब सीमा पर औसत तापमान रहता है तो समताब सीमा पर औसत तापमान रहता है 43 degree Celsius next question basalt cell का उधारान है तो basalt cell का उधारान है व्रहाय आग्रे cell answer हो जाएगा ठीक है next question देखते है एक portion इस्तर से दूसरे portion इस्तर तक उसत उर्जा का प्रभा होता है 10% next question mag इस्तनीज किसका राज़दूस था तो mag इस्तनीज cell कुयस का राज़दूस था next question काउन चंद्रकुदुतिय की रासवा में एक नवरत नहीं था तो बोता फायान जो की चंद्रकुदुति की रासवा में नवरत नहीं था next question समाजिक सुदारख में गोविन गुरू का जनम हुआ तो समाजिक सुदारख गोविन गुरू का जनम हुआ था बंजारा परिवार में next question देखते है चेताबनी रा चंगटया किसने लिखी तो चेताबनी रा चंगटया लिखी थी केसरी सिंग बारट ने next question देखते है लंदन में वीर विनायक्स दामोदर सावरकर के लिए आंगे अध्यन हेतू चातर बती की विवस्ता किसने की थी तो लंदन में वीर विनायक्स दामोदर सावरकर के लिए आंगे अध्यन हेतू छात बती की विवस्ता किती स्याम जी करश्न बर्मा जी ने next question मरस्त जन्पत की राजधानी है तो मरस्त जन्पत की राजधानी है बिराठ नगर next question देखते है पैगन बंज का आनन्द मंदिर कहां इस्तित है तो पैगन बंज का मंदि जो इस्तित है वो है मयामार में नेस्ट कोश्चन तराइन कायूद 1191 इसवी में किस ने जीता तो तराइन कायूद 1191 में प्रत्वी राज चोहा ने जीता था तो दोस्तों अभी के वीडियो में बस इतना ही आसा करते हैं अभी का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक करें और नीचे दिये गए रेट का लग के बटन पर किलिक करें और मैं जो नए दोस्ते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकॉन पर किलिक करने क्योंकि बेल आइकॉन पर किलिक करने से होगा ये कि मैंने नए वीडियो की अपडेट आप लोगों को असानी से मिल जाएगी तो दोस्तों मिलते हैं नेस्ट वीडियो के साथ जै हिंद